सबसे पहले मैं शुर्वाद जड़ा अजीजी आपसे ही करना चाहरी हूँ और सीधा सवाल यही है कि क्या गुना को जाती से जोड़कर जो सियासत हो रही है वो सही है सबसे जो एहन साथ है कि मैं देख रहा हूँ कि पिछले जब से उत्तरप्रदेश की सरकार उत्तरप्रदेश में आई है आउज आरी आपको ज़्यजाजी जी आप ने देखा कि नों एक रूल मॉडल बना लिए थे हैं रूल मॉडल क्या है फरजी इंकाउंटर रोल माडल क्या है बुल्डोजर चलाना आपने देखा कि मान्ये सुप्रेम कोर्ट ने भी यहां तक कि रास्के मानवा अधिकार आयोग ने भी उत्तर प्रदेश सरकार को नोटिस दिया सवाल इस बात का है कि फर्जी इंकाउंटर के नाम पर कब तक आप लोगों को डराएंगे क्या अप जिस तरह से हरकत कर रहे हैं जिस तरह से फर्जी इंकाउंटर करके देश में एक भय का महुन बना रहे हैं कोट के चेरी कहा है इन आप देखें कि मैं मैं नहीं कह रहा हूँ आप देखें कि में सवाल कोड़ा हुआ आजमगर ने मुकेश राजभर इनके वाइन ने और रूवाटबर इंका फर्जी काउंटर च cuenta किया अइन कवर्ज दूजज गोजि बूजर का फशिळी इंकाउंटर क्या गया किने ग जी जी जब आप यह कहते हैं कि फर्जे एंकाउंटरे चलिए मैं एक बार गी अगर उसको मान भी लूँ लेकिन इसमें मेरा सवाल आपसे बुन्यादी यही था कि जाती से इसको जोड़ कर देखने क्या जरूरत थी आपने सुना अनुश प्रताप सिंग क्या कह रहे हैं तो क क्या हूं इंकाउंटर कर देखिए यह भी कीरा है ना दिमाग में कौन डाल रहा है हो सकता है वो भी राजनिती के तैत कह रहे हो या जैसे कह रहे हो सर लेकिन अगर जाती का कीरा दिमाग में डाला जाएगा तो ऐसे बयान आएंगे ना सर अपरात को अपरात के चश्मे से सकते हैं क्या दिक्त कि अधिकारियों से इकबाल साच कन्ट्रोल नहीं है यह सरकार संच क्या ळोमस्त कर देने से क्या में कर aujourd예요 जिस तरह भय का महवद उत्तर प्रदेश में पैदा किया जारा है आप जाती की बात कर रहेंगें क्या महीं हो रहा है हमें आपको लंगी जो फेरिष्ट बताई सुमित पूजर को ले ले आप रांगी पासी को ले ले मुकेश राजवर को ले ले यह कौन लोग है यह पीडिय जाट गुजर सत्रा यादव सोला अठीपिक्षरा 24 कहां जाती दिख रही है सर मैं वही कह रहा हूं पहली बात को यह बात मांगे चले कि जाट देंकर इंकाउंटर हो रहा इसमें कोई दोरा नी लेकिन उसके साथ-साथ जो भी इंकाउंटर हो रहे हैं किसी भी जाती के आप तक क्या है जो आप कह रहे हैं कि जाती के आधार पर इंकाउंटर हो ने इसका बुनियाद मुझे समझाईए सरकार के आकड़े सामने हैं सरकार ने प करने देगी तो मुझे लग रहा बात चीक समझ में आएगी देश के सामने स्थीक बात जाएगी मैं कह रहा हूं कि करने जाती के आधार पर नहीं अपरादियों को सजा होनी चाहिए अब आपके सब्सक्राइब कर दो कि अधार नहीं कि कैसे कह रहे हैं सर मैं यह जानना चाहिए उम्हाइए पर अलग बात कर लेंगे मुझे आपी बताई सरकार में बगाइदा इसलिए आकड़े जारी कर दी ह है सर कि कितने मुसल्मान कितने ब्रामन कितने राजपोट जाद गुजर यादा वाती पच्छडा कि कितने लोगों का अभी तक एंकांटर हुआ कि जाती का हुआ वो सब इसलिए सामने रख दिया गया लेकिन आपको यह क्यों लगता है कि सिर्फ यादों टागेट किये जा सरकारी जो आकला है वो परापर नहीं है मैं उसको उचित नहीं मानता मैंने आकला आपको दिया है आठ हजार सर्जी इंकांटर हुए है और उसमें तमाम पीडिये परिवार के लोगों को बारा दे हैं यह लोगों का अभू है यह लोग उनके भाई विरादर रिष्टेदा यह लोग लगा रहे है इस बात पर समझे आज सरकार जो आखा दे रहे है वो बिलकुल पूरी तरह से अस्वाश्टा क्या कह रहे है वो एक बार सुनवा दे उसके बाद प्रेम शुक्ला अगविला सवाल मेरा आप से होगा तो श्री मान्य मुख मंत्री अकले शिंह आदो किया था कि यादों कांटर ओठाकोर केंट प्रें कांटर क्यों नहीं उगए अब तो ठाक अभी एंकांटर हो गया राजनीत के में हमारे लड़का प्लू ऱम मुझे कहा की के सहारई जीव मैं पता है कि हमारे लड़के क्या दूसता एक सर्कार को में Indigenous pussy तो आपको क्या लगता है कि राजनीती में आपके बच्चे यहां हमारा लड़का हमारे राजनीत का सिकार हो गया दोनों लोगों के राजनीत आज पता चला कि लूटांड में वो था कि नहीं था? कुछ नहीं था मुझे विए कोई जानकारी नहीं थी कि लूट का अनुट था कि नहीं था कि प्रेम शुक्ला जी राजनीती के भेट वो चड़ गया अपराधियों पर कारवाई हो रही है या सिर्फ यह बालेंसिंग आप्ट है अगर कोई अपराधिय पुलिस पर गोली चलाएगा तो पुलिस जवाबन कारवाई करती है और हर एंकाउंटर की मजिस्ट्रेट इंक्वारी होती है हर एंकाउंटर को नेशनल हुमन राइट्स कमिशन को रिपोर्ट किया जाता है यह कह रहें कि 8000 फरजी एंकाउंटर होगे दो हजार सत्रा से दो हजार चोविस तक एक भी मजिस्ट्रेट इंक्वारी में एक भी नेशनल हुमन राइट कमीशन ने एक भी फरजी एंकाउंटर करार दिया हो तो कृपा करके जो है आधरनी अजीज खांजी प्रस्तूत कर दे इन्होंने विकास दूबे के एंकाउंट अब जो लोग आतंकवादियों को भी मजभब के आधार पर निर्दोष सिद्ध करके रिहा करने का काम कर चुके हैं जो लोग अफजल गुरु को सुप्रीम कोट द्वारा फांसी दी जाने बाद भी अब अफजल गुरु को सुप्रीम कोट ने मृतुद्र ने सुनाया रा उसकी शोयात्र मुंबई में निकली तो समाजवादी पार्टी के कारेकरताओं ने अल्ला हो अकबर नारा ये तकबीर अल्ला हो अकबर का नारा लगाया अब याकूब मेमन के लिए तो रात में जो है सुप्रीम कोट रात में भी खुल गया था उसके बाद भी रात नहीं म क्यों भाई हमेशा अपराधियों के साथ 1993-94 से लेकर दो हजार चोविस तक अपराधियों के पक्ष में खड़े रहने का इतिहास है और अजीस खान जी एक एंकाउंटर का जिसमें फरजी हुआ सिद्ध हुआ हो अदालत ने सिद्ध किया हो जाच ने सिद्ध किया हो नेश इसको लोग स्विकारेंगे है किसे निया विरस्ता करते सवाल है यह सवाल अपने सवाल जाते हैं कि जब आपने का हटी की सब्स्सक्राइब और पर भी सवाल इसी लिए उत्ते हैं यह नहीं हो रहा है नहीं हो रहा है फैसला मजिस्ट्रेट की होगी होती है मुझ्टेट की इंक्वारी में और कोई फर्जी एंकाउंटर होगा तो पखड़ा जाएगा उसके पास उसके को थाई कोट गया है अजीज खांजी बता दे कि इनको फरजी इंकाउंटर लगा फला इंकाउंटर यह चले गए लिए लिए लेकिन आपने जुनाय में भूप तो नहीं बोलते हैं यह बीजेपी ने 2018 में 40 से ज्यादा परादियों का इंकाउंटर किया सुनिए सर यह आपका मैं यूपी पुलिस ऑफिश्यल की तरफ से मैं अकड़ा रखने हूं बीजेपी ने 2018 में 40 से ज्यादा अपरादियों का इंकाउंटर किया जितना समाजवादी पार्टी के पूरे कारिकाल में 15 मार्ट से 2012 से 19 मार्ट 2017 तक ने हुए जी तो अर्पिता जी तो अपरादियों के साथ थे न मुक्तार अंसारी की कबर पर सिज्दा करने वाले एंकाउंटर करेंगे अतीक एहमत का जो है कुत्ते को सहलाने वाले एंकाउंटर करेंगे बकरी चोर आजम खां को जो है गौरवानमीत करने वाले जो एंकाउंटर करे अपराधियों को जो है तो कहा रहा हो ना अच्छा को आराम से लाला के लिए यानि आपकी सरकार में इसली जाबा एंकाउंटर हो क्योंकि आप अपराध को बढ़ दाशने करें ने ने सर एक निट जो मैं यह सवाल आप से पूछ रहे हूं आप पिता जी का दिखा दीजिए मुझे आप यह बता दीजिए आपने कहां की यानि जितने एकाउंन इसका मतलब सरकार कितनी ततवर्तासे काम कर रही है सीधा मतलब यह ना एसपी सरकार ने काम नहीं किया था उस समय आपने किया इसलिए तो मुलायम सिंग की जब सरकार थी उन्चे सगस 2003 से 13 माई 2007 तक तो यह सब फर्जी थी क्या यह सारे फर्जी एंकाउंटर तो अभी आई नहीं नहीं हां तो लेकिन उसमें अपराद रुके क्या याद है आपको 2007 का चुनाओ किस मुद्धे पर हुआ था चल गुंडन की छाती पर मोहर लगाओ हाथी पर याद है आपको किस किस पर जनादेश आए था अगर एंकाउंटर के कारण अपने अपने अपलब्दियां बता ही कि देखिया हमारे आपरादी जो सब्सक्राइब आपको चाती नहीं पीट रहा हूं मैं सीना ठोक सकता हूं आप यहीं गिना रहे हैं अगर यहीं अब अब अभी अभी अर्पिता जी नहीं यह पाराई पास एक पंकच यादो जी बैटे ते देवरिया के देहरादून रहते हैं उन्हें ने का मैं देहरादून से देवरिया 2017 के बाद अपनी गाड़ी लेकर जाता हूं कभी आज तक मैंने से छिनेती देवी और मुलायम कि बादे प्लीजेए यह कहा है कि अपशियला उत्रपतेश के लोगों ंरी कि टीक चोड़ा रेक्षिन ने अर्क डेविक लूटर ऑफ और मैं बार बार आप से कह रहरा हूं आप हुँए पत्रकारों के साथ है आप शुड़ीट सिंग रमान कश्याः इनके साथ तक 14 पत्तकारों की हत्यarsh गिए और्लाइडारल की स्थिटी है आज देखिए कोई शुरजची थे उत्तर प्रदेश में बड़े-डामे कि फ़ज़। क्यों भॉलते हैं अब अगर आप इसी पर आएं तो एक और आपके सामने रख दू रॉबरी की केसेज में 2016 में का है सिती तुछ से प्रजिश्की 4502 केसे आते थे सर 4502 और आज की ते के आज की दौर में आप यह क्राइम बढ़ गया है अपराद बढ़ गए है मैं कि क्योंकि लूट पार्ट की घटना डकैसी की घटना है आज की डेट में एक हजार नौफो पचत्तर दौसर बाइस का यह अकड़ा एंसी आर्बी की रिपोर्ट है सर आप कह रहे है ना तो फिर आपकी बात कहां से जस्टिफाय हो रही है आप राध बढ़ रहा है अब यह अकड़े भी जूटे है तो महिलाओं के किराथ उत्पीडन की बात जरा बत के आकड़े बत सुन लीजे सर 2016 में रेट के आकड़े थे 4816 आज की रेट यानी 2022 में 3690 बड़े की कम हुए पताते चलिएगा बड़े की कम हुए सर अब इस बात को आपको बताना है चीक कम हुए सर अगर नहीं समझ पा रहे हैं आप यह आकड़े तो मैं बता दू कम हुए अब चलिए मडर केस में भी आ जाईए मडर केस में 2016 में 4889 केस थे ठीके सर 2022 में आते आते 3491 बड़े की कम हुए सर मैं बताऊं अजया है वह अजया है कि अजया राफ यह आकड़े की अजया है कि यह आप जैनाई है कर नहीं सकता अजया अर्फिता अगर आपके आखड़े होंगे तो पता निस रही होंगे कि नहीं होंगे योगी आधितनात 19 मार्च से 2017 से अब तक 207 मारे गए हैं अपरादी और मुलायन सिंग की जब सरकार्टी उन्तिस अगर 2003 से 13 माई 2007 तक तो 499 था आकड़ा सर 499 अब इन दोनों से बड़ा चुटा भी बता दूं क्या सर मैं कौन ज़्यादा कौन कमी भी बता दूं जो आकड़ा जो आकड़ा लेकर आप बैठी है आप प्रैक्टिकली देखिए न कि उत्तर प्रदेश की स्थिति क्या है किस तरह किस तरह लोगों में यह भै है कि ला एंड और खतम है आज यहां नियाए विवस्ता नहीं है नियाए पराड़े नहीं है मनीज खुप्ता यहीं गोरकपुर है गोरकपुर में किस तरह हत्या की गई है सिंपल महाल की बात है न सर्थ महाल बनाने की बात आप महाल बना ले गए चार सो निन्यम्बी काक्ड़ा चोटा लगने लगा क्योंकि महाल अभी बना गए प्रदेश की जनता में भय है उसको पता है जनता को इबात को आपको एसास हो गया है कि सरकार बेतर नहीं चल रही है यह ड़ाने की राजीत हो रही है किस तरह एक आम जनता में डर है कि कब उसका इंकाउंटर हो जाए यही तो समझ रहा है वही आम जनता कौन है जिसकी हर पैरवियां राजीतिक दला के बैठके कर जाता है यह आम जनता कौन है यही समझना चाहते हुए